पुन्यान बिक्षु आविद्या अंदखार में तुबकर त्रिष्णा से भरे हुए रहने वाले बाल का इस जीवन में बाल का इस जीवन इसी प्रकार बन गया है नाम्रूप ये दोनों हेतु के कारण इस परशु पन होता है बाल रख जीवन इसे बन जाता है नाम्रूप के कारण इस परशु पन होता है फीर आयत चे आयतनुपन होता है इस्गेकारन स्पर्स पाने से सुख और दुख भोगता है कौन बाव पुन्यान बिक्षु अविद्या अंदकार में डुबे हुई तृष्णा से बरे हुई पंडिक भी इस जीवन में उसी प्रकार है थे कैसे इसी जीवन में बाहिर नाम रूप ये दोनों हेतु के कान इश्पर्श उत्पन होता है चे आयतन उत्पन होता है इसी प्रकार से महसुस करने से सुख और दुख भोगता है तो पुन्यान बिक्षु इस कारण में बाद और पंडिक का फरक क्या पड़ता है बाल पंडित अलग केसे होता है कौन से प्रेयोंग है क्या अलग है बंतिल बताइता था कि हमारे धरम आपका हमारे गुरु आप है आप जो बोलता है वेसे हम लोग सुनेंगी तो सुनें बिक्षु आविद्या से बाल अंधेरा होने के बाल त्रिष्णा में डुबने के बाल अविद्या ही बाल को नस्ट नहीं हुआ है अविद्या में डुब के रहने के कारण त्रिष्णा में डुब के रहने के कारण बाल को अविद्या कतम नहीं हुआ है वो त्रिष्णा ही बाल के पास कतम नहीं हुआ है इसका कारण क्या है? अच्छी तरह दुप नश्ट करने वाले आरेश्टांगिक मार्ग पे वो जीवन चलाया नहीं इसलिए बाल मरने के बाद और सरीर के पास चल जाता है सरीर के पास जो आता है वो बाल जनम से मुक्त नहीं होता है जरण मृत्यू से मुक्त नहीं होता है सव्प दुख पच्ता भरेशान से मान की दुख चारविद्यारी दुख तकलिफ से मुक्त नहीं होता है दुख से मुक्त नहीं होता है इसा मैं कहता हूं पुन्यान विक्सु जिस्प्रकार अविद्या से पंडित भी पंडित मतला बुद्धिमान ब्यात्ती भी अनिरा हो गया तो तृष्णा से युक्त हो गया तो वो अविद्या ही उसको नाष्ट नहीं हुआ वो तृष्णा ही उस पंडित के पास बुद्धिमान ब्यात्ती के पास जिस अविद्या से अंदेहरा हो गया तो जिस तृष्णा से तृष्णा में डुब गया तो वो बुद्धिमान पुरुस। उस अविद्या ही नश्ट कर दिया है उस तृष्णा ही खतम कर दिया है इसका कारण क्या है अच्चे तरह दुख खतम करने वाले आरे श्टांगिक मार्ग का नाम का आरे मार्गे पर वो आचरन करता है इसलिए वो बुद्धिमान प्यक्ति मरने के बाद फिर सरीर में नहीं आता है। सरीर पे नहीं आने वाले वो बुद्धिमान प्यक्ति जनम से मुक्त होता है। जरा मुर्थी से मुक्त होता है। सोग, पस्ता और दुख से इत्यादी से मुक्त होता है। इस समें खहता हमाम इसे प्रकार बाल पंडित का फरक्षिंग इसका उनका बाल आरे मारगा पे आरेस्टांगे पे नहीं जाने कारण की दिए कारण टृष्णा अविद्या नस्त नहीं हुआ आए लिखिन बुद्धिमान ब्यक्ति आरेस्टांगे पे जाने कारण पच्चय पच्चय युपन्न सुथ्थ पच्चय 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 इसको पच्चय समपद मतला हेतु फ़ल धरम इसको पच्चय समपद की इसको सब्सक्राइब तक हुद्पन होता है करें बता दुने ज्यान से मैं बता दूँगा जी तथागत पुन्यान बिक्षू पटिस्वंपाद मतलब क्या है बिक्षू जनम लेने के कारण जरा मुर्ट्यू है ये जो कारण तथागत भगवान बुद्ध लो जनम लिया तब भी जनम नहीं लिया तब भी होते रहता क्या जनम लेने के कारण जरा मुर्ट्य होना बगवान बुद्ध जनम लिया तब भी नहीं लिया तब भी दुनिया में होते रहता सनातन धरम है स्वाभाविक है सनातन धरम है हे तपाल धरम है नियम धरम है क्या नियम धरम है जो जनम है तो जानम के कारण ज़रम नब्च्छु वर तो लेकिन आधाकत भगवान बुद्थ वो कारण अन Question करते हैं जान जाते अपना ज्यान से प्रत्यक्षं करते हैं समस्रें लेते हैं तो वो कारण oxid करके ज्यान से प्राप्त करके सारे जग को देवमानों होग से दिखाते हैं da पिपदेश्व देते हैं और समझाते हैं और लोगों को खोल देता है ज्नकाल कर दिकाता है ज्न से माननित करेंकर देखनी के लिए बताते हैं पटागत वाग sociology सुँद्ध दुन्या में जो हमेशा होता है वह कारण निकाल के बताता है पुन्यान्बिक्षू, इसी प्रकार जनम के कारण जरामृत्य उप्पन होता है, ये जो कारण है वो सत्य है, कभी जूट नहीं होता है, कभी बदलता नहीं है, ये हेत्व धरम है पुन्यान्बिक्षू, इसी को कहा जाता है पटिचे समुपादर, पुन्यान्बिक्षू, भाव हेत्व के कारण जनम होता है, भाव मतला जनम लेने के लिए करम तेयार होने के कारण जनम हो जाता है ये भी दुनिया, भावान बदलत जनम लिया तब नहीं लिया तब दुनिया में भूत रहता है भावान बदलत जनम लेके ये कारण अनुबर किया, जान गया, ज्ञान से मानन करके समझ किया, समझ किया, सारे जगह को दिखाया खौल दिया, उपदेश्ट दिया, पहचाना और निकाल के दिखाया, ज्ञान से मानन करके देखने के लिए समझाया कौन सा कारण? जो भाव के कारण, यान कि जनम लेने के कारण तेयर होता है, उसके कारण जनम होता है, वो कारण सत्य है जूट नहीं है, कभी बदलता नहीं है, ये हेत उपल धरम है, ये पठिट सामपाद है इसकार बता है, उपादान के कारण भाव उद्पन होता है, उपादान मतला बंधन, काम बंधन, तिठी बंधन अथवाद बंधन, ये बंधन के कारण ही लोग करम करता है, भाव मतलब कारम तेयर होना, तो बंधन के कारम करम तेयर होना, भागवान बुद्ध जनम नहीं लिया ता भी दुनिया में? होते रहता है, लेकिन बख्वान बुद्ध नहीं किया कि जनम ले की ये साथ्टी को समझ दिया, समझ के दुनिया को दिखाया, निकाल दिया, खोला दिया, समझाया, विश्तार किया, अक्च से दिखाया, ज्ञान से मनन करकी देखने के लिए दिखाया. पुन्यान बिक्षु, इस प्रकार बंधन की कारम, जनम के लिकारम तेयर होना, ये सत्य हैं, परम सत्य हैं, कभी जूट नहीं होता है, कभी बदलता नहीं है, फेत पला दरम है, ये ही है पटिस्वाम पादु इसका बता है पुन्यान बिक्षु पुन्यान बिक्षु, आप लोके सब्सक्राइब में आता है ना? ना डिटेर चरता है, पुन्यान बिक्षु, पुन्यान बिक्षु, त्रिष्णा के कारम बंधन उत्पन होता है त्रिष्णा मतला इच्चा, इच्चा के कारण यानकी त्रिष्णा के कारण ही बंधन यानकी उपादान, उपादान मतला बंधन उपादान, जैसे में आपका मन पुस चाता पे उपादान होगे, मेरा मन इस कानत उपादान होगे नियुक्त पूल में उपादाना हो गया, मेरा मन ये फूल पे उपादाना हो गया, अभी समझ चिन उपादाना मसल किया है? बंधन, बहन जान, तो भगवान गुद्ध ने दिखाया, ये तृष्णा के कारण उत्पन होता है, उपादान, बंधन, ये जो तृष्णा के कारण उत्पन होने बंधन, भगवान गुद्ध जनम नहीं लिया, तबी तृष्णा के कारण उपादान होता है, हमेशा होते रहता है लेकिन भगवान गुद्ध ने क्या किया अनुबोद किया, जान गया, समझ किया ज्ञान से मानन करके प्राप किया प्राप करके पुरा दुनिया को खोल के दिखाया समझाया, विश्तार किया आच्ची तरह समझाया, आच्ची तरह दिखाया, ज्ञान से मनन करके देखने के लिए दिखाया, निकाल के दिखाया, एसा कर दिया. इसके वाद बरता है पुन्यान विट्षू, यह जो थ्रिष्णा के कारण बंधन उत्पन होता है, वो सत्य है, जूट नहीं है, अभी बदलता नहीं है, हेत पर धर्यम है, यह है पठी स्वामपाद। क्या हो है? इसके बाद इसके बाद पुन्यान बिक्षू वेदना के कारण त्रिष्णा उत्पन होता है सुप्तुकुपेक्षा वेदना के कारण त्रिष्णा उत्पन होता है त्रिष्णा उत्पन कारण क्या है सुप्तुकुपेक्षा वेदना वेदन नहीं त्रिष्णा उत्पन है नहीं होता है ये कारण भगवान बुद्ध जनम लिया तक भी जनम नहीं लिया तक भी हमें सासार होते रहता है लेकिन भगवान भुट ने इसको अन्बोद किया, जान गया, समझ गया, समाज के दुनिया को दिखाया, समझाया, विश्तार करके लिकार के दिखाया, अच्छा समझाया यह जो वेदना के कारण त्रिष्णा उत्पन होता है, वे परम सत्य हैं, कभी जूट नहीं होता है, यही पटिश्वंपार, वैसे हैं, वैसे हैं, पुन्यान भिक्स, इस परसे कारण वेदना उत्पन होता है, इस परसे कारण वेदना उत्पन होता है, पिर आयतन के कारण इस परश उत्पन होता है, इसके बाद नाम रूप कारण आयतर उत्पन होता है, फिर विन्यान के कारण नाम रूप उत्पन होता है, फिर संस्कार कारण विन्यान उत्पन होता है, इसके बाद अविद्या के कारण संस्कार उत्पन होता है, ये जो कारण तथा जनम नहीं लिया थब दुनिया में धरम नियाम धरम है, सनातन धरम हमेशा होते रहता है, खेतपल धरम है, ठतागत भगवान बुद जी जान गया है, प्रत्यक्स किया है, अबोध किया है, समझ किया है, एसे हो कि सारे देव मानों को ये सब दिखाया, उपदेश दिया, पहचान वाया, और विस्तार किया, अच्चा से ज्ञान से मानन करके देखने की दिखाया, ये अविद्या के कारण सांसकार उत्पन होना सत्य है, जूट नहीं है, ये हेतपल धरम, ये हे पटिशमपाद, पुन्यान बिक्सु हेतपल धरम से क्या जनम लिया, क्या उत्पन हुआ, पुन्यान ब जरामृत्यू अनित्यू है, वो बनाया हुआ चीज है, जरामृत्यू, हेतुपल धर्म से बन गया है, नस्ट होता है, खतम हो जाता है, ये जरामृत्यू के बारे में आसक्त नहीं होना चाहिए, आसक्त है तो आसक्त नस्ट करना चाहिए, ये जनम लेना भी अनित्यू है, हे इसको भी नश्ट करना चाहिए तृष्णा, वेदना, इस्पर्ष, आयतन, नामरूप, विन्यान, अविद्या, ये सब कुछ इतुपल धर्म से बन गया, ये सब कुछ अनित्य है, नश्ट होता है, आना सक्त होना चाहिए, आसक्त को निरुद्द करना चाहिए, इसको कहता है परित्पल धर्म से बन गया, पुर्यान विक्षू, जिस दिन आर श्रावत, ये पठे संपाद, पठे संपाद जो कुछ उत्पन होता है, उसके बारे में, अपना प्रज्णा से उसी प्रकार जान गया तो उन का मन में, ये विचार अभी उत्पन नहीं होता है, कि हम अतित अतित में थे या नहीं, अतित में नहीं थे, क्या, अतित में हम कौन थे, अतित में हम किस प्रकार के थे, अतित में हम कौन-कौन बन गया थे, इसी प्रकार, अतित के बारे में कोई मनन उन का मन में नहीं आता है, फिर अनागत में भविशे में हम हों गी, ये नहीं, में आपके में वेल हो जाएगा इस इह प्रकार बाविशे के बाविशे के बारे में नहीं है वर्तमान के बारे में किसी प्रकार हैं, ये सत्यों कहां से आ गया, ये लोग कहां से आ गया, ये लोग कहां जाता होगा, वरतमान अपना जीवन कैसा कैसा है, एसा डाउट सक अभी उत्पन नहीं होता है, इसका कारण क्या है, पटी संपाद या पटी संपाद में जो कुछ उत्पन होता है, उसके आर शाव अपनी प्रक्जा से उसी प्रकार जान गया, जानने का उनकमान अतीक में भी नहीं रहता, अनागत में भी नहीं रहता, वाक्समान में भी नहीं रहता, मुट्व पने.